श्रोताओं, मेरा डॉक्टर अशोक कुमार का आपको सादर प्रणाम। आज मैं आपको भारत के एक महान क्रांतिकारी उधम सिंह जी के बारे में एक बहुत सुंदर कथा सुनाने जा रहा हूँ। उधम सिंह जी हमारे देश के उन क्रांतिकारियों में से थे जिनको हमारे तत्कालीन भारत के प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू ने शहीद आजम की पदवी से सुशोभित किया था। उधम सिंह जी ने 21 वर्ष बाद इंग्लैंड जाकर जलियांवाला बाग के जो मुख्य गुनाहगार थे, तत्कालीन लेफ्टिनेंट गवर्नर थे पंजाब के माइकल ओ डायर, उनकी हत्या की थी। उधम सिंह जी का जन्म 26 दिसंबर 1899 में तत्कालीन जो पटियाला प्रिंसली स्टेट थी, इसके एक गांव सुनाम में हुआ था। वर्तमान में ये संगरूर जिले का एक बहुत ही संपन्न कस्बा है। इनके पिताजी का नाम टहल सिंह था और जो पास के ही एक गांव में रेलवे के फाटक में चौकीदारी का कार्य करते थे। एक वर्ष बाद ही इनकी माताजी का स्वर्गवास हो गया और भाग्य की विडंबना देखिए कि सात साल की आयु थी इनकी, तब इनके पिताजी का भी देहांत हो गया। श्रोताओं, मैंने पिछली बार आपको खुदीराम बोस जी के बारे में बताया था। खुदीराम बोस जी भी सात साल की आयु में माता और पिता से विहीन हो गए थे। ठीक इसी तरह उधम सिंह जी भी सात साल की आयु में अपने माता और पिता से विहीन हो गए। इनके एक और बड़े भाई थे मुक्ता सिंह जी। गांव के लोगों ने इनको अमृतसर में पुतली घर में एक सेंट्रल खालसा ऑर्फेनेज है, यानी केंद्रीय खालसा अनाथालय, वहाँ ले जाके इनको 24 अक्टूबर 1907 को भर्ती करा दिया। ये दोनों भाई अनाथालय में रहने लगे। 1918 में उधम सिंह जी ने मैट्रिक की परीक्षा पास की और 1919 में इस अनाथालय को छोड़ दिया।
उसके बाद ये छोटा मोटा कोई कार्य करने लगे, लेकिन प्रारंभ से ही इनके मन में देशभक्ति की भावना थी। उसी समय की बात है, 10 अप्रैल 1919 को पंजाब में रोलट एक्ट के विरोध में जो वहाँ के दो बहुत बड़े नेता थे, डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू और डॉक्टर सत्यपाल, इन लोगों ने बहुत बड़ी कार्यक्रम का आयोजन किया। पूरे पंजाब में रोलट एक्ट का इन दोनों नेताओं के अगुवाई में विरोध किया गया। श्रोताओं, डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू जो थे ये राष्ट्रवादी मुसलमान थे, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के, और इन्होंने हमेशा भारत के बंटवारे का विरोध किया। मूलतः ये बारामूला के हिंदू परिवार में थे और इनके पूर्वज जो है मुस्लिम धर्म में परिवर्तित हो गए थे। अंग्रेजों ने इन दोनों नेताओं को पकड़ लिया और चुपचाप धर्मशाला में ले जाके नज़रबंद कर दिया। इसलिए 13 अप्रैल 1919 को बैसाखी के दिन ये निश्चय किया गया कि Jallianwala Bagh में एक शांतिपूर्ण सभा का आयोजन किया जाएगा। इसमें लगभग 20,000 लोग आए और सभा का कार्यक्रम बहुत शांतिपूर्वक चल रहा था। तभी जनरल डायर ने, जिसका जन्म मरी भारत जो पंजाब में है आजकल, भारत में ही हुआ था और ये बिशप कॉटन स्कूल शिमला से इसकी शिक्षा हुई थी, इसके नेतृत्व में वहाँ जो सेना थी उसने निहत्थे लोगों पर फायरिंग करना शुरू कर दिया। कहते हैं 1600 राउंड फायर किए गए। इस नरसंहार में लगभग 1000 से ज़्यादा लोग मारे गए और 1200 से ज़्यादा लोग जख्मी हुए। ऐसा कहा जाता है कि उधम सिंह जी इसी सभा में इसके बाहर लोगों को पानी पिलाने का कार्य कर रहे थे। उधम सिंह जी ने ये सब अपनी आंखों से देखा और कहते हैं तभी वहाँ की खून से सनी हुई मिट्टी उठाकर उसको अपने माथे से लगाया और ये प्रण किया कि वो इस नरसंहार का बदला लेंगे। ये बात 13 अप्रैल 1919 बैसाखी के दिन की है। उसके बाद ये जो है विदेश चले गए और वहाँ पर ये जो है बहुत सारे क्रांतिकारियों के संपर्क में आए और 1927 में ये भगत सिंह जी के कहने पे भारत लौटे। विदेश के प्रवास के दौरान उधम सिंह जी का संपर्क जो है Gadar Party के बहुत सारे नेताओं के साथ हुआ। श्रोताओं, मैं आपको बहुत संक्षिप्त में थोड़ा Gadar Party के बारे में भी बताना चाहूँगा। प्रवासी भारतीयों ने, जिनमें अधिकतर जो थे सिख थे और कनाडा और अमेरिका में पैसिफिक कोस्ट में कैलिफोर्निया के आसपास रह रहे थे, इन लोगों ने 15 जून 1913 में, यानी वर्ल्ड वार शुरू होने से एक साल पहले ही, एस्टोरिया नाम के एक कस्बे में Gadar Party की स्थापना की। और इस Gadar Party का उद्देश्य था कि अंग्रेजों को जड़ से भारत से उखाड़ फेंका जाए। इस पार्टी के जो संस्थापक थे वो थे सोहन सिंह भकना। अमृतसर में एक गांव है भकना, वहाँ के रहने वाले थे, वो इसके अध्यक्ष बने। इसके फाउंडर मेंबर्स में लाला हरदयाल थे, जिनका जन्म दिल्ली के एक कायस्थ माथुर परिवार में हुआ था और जो आईसीएस की तैयारी करने के लिए स्कॉलरशिप पे इंग्लैंड गए थे, लेकिन वहाँ से छोड़ के फिर भारत आ गए और फिर अमेरिका चले गए। और करतार सिंह सराभा, ये कुछ ऐसे बड़े क्रांतिकारी थे जो Gadar Party से जुड़े हुए थे। 1927 में सरदार भगत सिंह के कहने पर उधम सिंह जी Gadar Party के 25 मेंबरों के साथ भारत लौटे। इनके पास रिवॉल्वर, हथियार और Gadar Party का जो अखबार था गदर, गूंजे गदर, उसकी कॉपियां थी। अमृतसर में इनको आर्म्स एमुनिशन एक्ट में उधम सिंह जी को गिरफ्तार कर लिया गया। इनको 5 साल की सज़ा हुई और ये 1931 में जेल से छूटकर बाहर आ गए। ये अपने गांव गए, लेकिन वहां पर जो ब्रिटिश पुलिस थी वो इन पर 24 घंटे निगरानी रख रही थी, इनको तंग कर रही थी। तो ये अमृतसर चले गए और अमृतसर में इन्होंने एम एस आज़ाद, मोहम्मद सिंह आज़ाद के नाम से एक पेंटर की दुकान खोली, साइन बोर्ड बनाने का कार्य करने लगे। और कुछ दिन बाद पुलिस से नज़र बचा के ये कश्मीर चले गए और वहाँ से जर्मनी गए। जर्मनी से ये इटली, फ्रांस, ऑस्ट्रिया वगैरह होते हुए 1934 में ये इंग्लैंड पहुंच गए।
वहाँ पर इन्होंने मोटर मैकेनिक की नौकरी की, पेंटर की नौकरी की, यहाँ तक कि कुछ फिल्मों में एक्स्ट्रा का भी काम किया पैसा कमाने के लिए। और इनको अपना उद्देश्य पूरा करने के लिए भी पैसे की ज़रूरत थी। वहीं पर एक दिन ये एक रेस्टोरेंट में गए हुए थे, वहाँ पे इनको एक सैनिक मिला, उसके पास एक बहुत ही अच्छी रिवाल्वर थी, छः गोलियों वाली, वो रिवाल्वर इन्होंने खरीद ली। और रिवाल्वर खरीदने के बाद एक बहुत मोटी किताब ली और इस किताब में ब्लेड से इस तरह उसको पन्नों को काटा कि पूरी रिवाल्वर उसमें छिप जाए। रिवाल्वर का जो है खांचा उन जो किताब के पेज थे उनमें बनाया और उस रिवाल्वर को किताब में बिल्कुल छिपा दिया। आखिर में 13 मार्च 1940 को इनको पता चला कि वेस्टमिनिस्टर का जो कॉक्सटन हॉल है वहाँ पे Jallianwala बाग में जो उस समय लेफ्टिनेंट गवर्नर था और जिसने ये आदेश दिया था गोली चलाने का, उसका नाम था माइकल फ्रांसिस ओ डायर। जिसने गोली चलाई थी वो जनरल डायर था, वो दूसरा व्यक्ति था। उसका जन्म तो जैसे मैंने बताया कि मरी जो आजकल पाकिस्तान में है वहीं पर हुआ था और उसकी जो पढ़ाई थी शिमला के बिशप कॉटन स्कूल में हुई थी। बाद में उसने मिलिट्री की ट्रेनिंग ली और यहाँ पे मिलिट्री में शामिल हो गया। ये जो आ, माइकल फ्रांसिस डायर थे ये आईसीएस थे, एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस में थे, इंडियन सिविल सर्विस में, और उस समय तत्कालीन आ, आ, पंजाब के ये गवर्नर थे। इन्होंने ही आदेश दिया था और बाद में इन्होंने उस घटना को जो है अप्रूव किया, उसको सही ठहराया। तो उधम सिंह जी को पता चला कि 13 मार्च 1940 को lieutenant governor Michael Francis Dyer, जिनकी उम्र लगभग 90 साल हो गई थी, वो आज इसमें भाषण देने के लिए आने वाले हैं। उधम सिंह जी चेस्टर पहन के और उस किताब को चेस्टर के नीचे छिपा के ऊपर हैट लगा के कॉक्सटन हॉल में पहुंच गए और सबसे पिछली पंक्ति में जाके बैठ गए। ठीक साढ़े चार बजे की घटना है कि माइकल फ्रांसिस डायर ने अपना भाषण शुरू किया और भाषण के दौरान इन्होंने कहा कि मैंने 11 मिनट के अंदर अंग्रेजी हुकूमत की खिलाफत करने वाले हजारों लोगों को जो है मौत के घाट उतरवा दिया। यदि मुझे मौका मिलेगा तो मैं अफ्रीका में भी यही काम करूंगा। इतना सुनते ही उधम सिंह जी अपनी कुर्सी से खड़े हुए और कहा कि Lord Michael, you will not get this second chance, और दनादन उनके ऊपर गोलियां चलानी शुरू कर दी। तीन गोलियां उनको लगी, एक गोली उनके दिल को पार करते हुए निकल गई, दूसरे जो है बायां फेफड़ा उसको चीरते हुए निकल गई और ये जो माइकल फ्रांसिस डायर थे ये तुरंत जो है गिर पड़े, इनकी तुरंत मृत्यु हो गई। उधम सिंह जी बिल्कुल नहीं भागे, वहीं खड़े रहे। ब्रिटेन की पुलिस ने इनको जो है गिरफ्तार कर लिया। 1 अप्रैल 1940 में इनको, इनके ऊपर चार्जशीट लगाई गई। माइकल फ्रांसिस डायर की हत्या करने का आरोप लगाया गया और 4 जून को ये सुनवाई प्रारंभ हुई। इसके जो जस्टिस थे एटकिंसन थे। सुनवाई मात्र 2 दिन चली। जज साहब ने पूछा कि आपने भागने की कोशिश क्यों नहीं की, तो उधम सिंह ने कहा कि यदि मैं भाग जाता तो केवल एक उधम सिंह रहता और मैं नहीं भागा, अब सैकड़ों उधम सिंह हमारे देश में पैदा होंगे। उसके बाद जज ने कहा कि आप लोग सजा सुनाने से पहले क्या कुछ कहना चाहते हैं, तो इन्होंने अपनी जेब से एक कागज़ निकाला जो इन्होंने जेल में बैठ के लिखा था। बहुत अच्छा भाषण था। उसमें इन्होंने कहा कि 30 करोड़ भारतीयों को मैं यहाँ उनको रिप्रेजेंट करने आया हूँ और ये जो माइकल फ्रांसिस डायर थे इसने 30 करोड़ भारतीयों की जो स्पिरिट है उसको कुचला और मैंने आज उसी को कुचल दिया। मैंने ही इसकी हत्या की है, मैंने वही किया जो सही था, इसके अलावा और कोई सही बात नहीं थी। मैंने अपनी आंखों से ब्रिटिश साम्राज्य में अपने भारतीय भाइयों को भूख से मरते हुए देखा है। मुझे मौत से बिल्कुल भी डर नहीं है, चाहे मुझे 20 साल की फांस सजा हो, चाहे मुझे फांसी हो, मुझे फांसी से बिल्कुल डर नहीं है। मेरे लिए इससे बड़े सम्मान की कोई बात नहीं है कि मैंने अपनी मातृभूमि के लिए मैं अपने जीवन का बलिदान कर रहा हूँ। जज ने इनके भाषण को तुरंत रुकवाया। उस डॉक्यूमेंट को क्लासिफाइड डॉक्यूमेंट घोषित कर दिया गया। किसी भी प्रेस को कहीं भी उसको नहीं दिया गया। श्रोताओं, 56 साल तक वो जो इनका भाषण था वो एक क्लासिफाइड डॉक्यूमेंट के रूप में ब्रिटेन की हुकूमत के कब्जे में रहा। 1996 में जाके वो डॉक्यूमेंट, अ, पब्लिक के लिए पब्लिश किया गया। इकत फिर उसके बाद जो है 15, अ, जून को जो है, जो है इनकी अपील हुई, अ, 15 जुलाई को अपील हुई और अपील डिसमिस हो गई और 31 जुलाई 1940 को इनको पेंटोविले जो प्रिजन है वहाँ पर फांसी पर लटका दिया गया।
एल्बर्ट पियरपॉइंट नाम का जो हैंगमैन था, जिसको हम जल्लाद कहते हैं, उसने इनको फांसी पे लटकाया। 25 साल के अपने जीवन काल में उसने 435 से अधिक लोगों को फांसी पर लटकाया था। ये हंसते हंसते फांसी पर झूल गए। 1974 में इनके जो अवशेष थे भारत लाए गए। तत्कालीन भारतीय प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी, शंकर दयाल जी शर्मा और पंजाब के जो तत्कालीन मुख्यमंत्री थे ज्ञानी जैल सिंह जी ने उनको प्राप्त किया। उनका नागरिक अभिनंदन किया गया, सुनाम ले जाया गया और उसके बाद इनकी जो राख थी उसको सतलज नदी में बहाया गया। कुछ इनके अवशेष जो है वो Jallianwala Bagh के म्यूजियम में भी रखे गए। इस प्रकार भारत के महान क्रांतिकारी उधम सिंह ने 21 साल बाद जो इनके हृदय में प्रतिशोध की ज्वाला जल रही थी उसको जन माइकल फ्रांसिस डायर को मार के उसको शांत किया। श्रोताओं, बहुत सारे ऐसे क्रांतिकारी हैं जो लोग जिनको हमने भुला दिया, जो इतिहास के पन्नों में गुम हो गए। हम लोगों का ये कर्तव्य है कि देश के ऐसे क्रांतिकारियों को हम याद रखें और अपनी जो आने वाली पीढ़ियां हैं उनको भी इन क्रांतिकारियों ने जो अपना जीवन बलिदान किया है और हंसते हंसते ये फांसी पर झूल गए, उनकी कथाएं, उनकी गाथाएं अपने आने वाली पीढ़ी को सुनाएं। मैं अपने श्रोताओं से प्रार्थना करूंगा कि यदि मेरा ये वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। इन्हीं शब्दों के साथ मैं इस कहानी को समाप्त करता हूं। धन्यवाद।